एसडीएम jyoti maurya और उनके पति आलोक का रिश्ता चर्चा में आने के बाद से आए दिन एक अलग मोड़ ले रहा है। अब आलोक के साले ने कैमरे पर कुछ ऐसा बोल दिया है जिससे आलोक के दावे कुछ हद तक सही साबित हो रहे हैं। साले ने कहा है कि उसके जीजा यानी आलोक ने दीदी ज्योति की पढ़ाई में पैसे खर्च किए हैं। जब से यह विवाद सामने आया है, तब से यह अभी तक का सबसे बड़ा खुलासा है, क्योंकि अभी तक पति पत्नी एक दूसरे पर गंभीर आरोप लगा रहे थे, लेकिन यह पहली बार है कि किसी तीसरे ने पति के दावे को सही ठहराया है। jyoti maurya के भाई ने मीडिया के कैमरे पर और भी बड़े खुलासे किए हैं। उन्होंने कहा कि जब उनकी दीदी एसडीएम बनने की तैयारी कर रही थी, तब उनके जीजाजी ही उन्हें स्कूटी से कोचिंग छोड़ने जाते थे। उन्होंने यह भी बताया कि 2023 तक दीदी और जीजा जलवा स्थित लिए गए मकान में ही रहते थे। उनके साथ कई बार उनके माता पिता भी आकर रहते थे, लेकिन फरवरी के बाद यहाँ पर उनका परिवार नहीं रहता है। वहाँ अब सिर्फ दीदी के घर वाले रहते हैं। साले ने ये भी कहा कि तीन तीन सरकारी नौकरी छोड़ चुकी उनकी बहन ने भी आलोक की खूब मदद की है। ये बात सच है कि शुरुआत में दीदी की पढ़ाई जीजा आलोक ने ही कराई है। jyoti maurya के भाई ने कहा कि वह भी उनके परिजनों के साथ दीदी जीजाजी वाले मकान में रहता है। वह भी वहां रहकर सिविल सर्विस तैयारी में लगा हुआ है। उसने कहा कि उनके बीच दरार कैसे आई यह तो वह दोनों ही जानते होंगे, लेकिन इससे पहले उनके बीच में सब सही दिखाई दे रहा था। बता दें कि दोनों के बीच का मामला फिलहाल फैमिली कोर्ट में पहुंच गया है, जहां ज्योति ने आलोक से कानूनी रूप से अलग होने के लिए याचिका दी है। उनकी दो बेटियां भी हैं, जिनके लिए आलोक इन सारी बातों को भूलकर अभी भी अपनी पत्नी के साथ रहने के लिए तैयार हैं। कुछ दिनों पहले ही बरेली में पदस्थ एसडीएम jyoti maurya के पति आलोक का एक वीडियो सोशल मीडिया हुआ था। इस वीडियो में आलोक ने उन पर कई गंभीर सवाल खड़े किए थे। आलोक ने कहा था कि उनकी पत्नी को उन्होंने पढ़ाया लिखाया और जब वह एसडीएम बन गई तो उन्होंने अपने पति को छोड़ दिया। इतना ही नहीं, आलोक ने ज्योति पर यह भी आरोप लगाया कि उनका होमगार्ड कमांडेंट मनीष दुबे से अफेयर भी चल रहा है।